हेलो एवरीवन, आज chemistry में मेरा टॉपिक है पावली का अपवर्जन नियम, पावली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। आइए देखते हैं, ये क्लास फर्स्ट ईयर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। पावली के अपवर्जन नियम के अनुसार किसी ऑर्बिटल में उपस्थित किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता है। यदि तीन क्वांटम संख्या का मान समान होगा तो चौथे क्वांटम संख्या का मान अवश्य भिन्न होगा। इसमें ये वर्ड आया है चारों क्वांटम नंबर, ठीक है, चारों क्वांटम संख्या। ये क्या होती है चारों क्वांटम संख्या? क्वांटम संख्या की वीडियो में बना चुकी हूँ, इससे पहले मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। आइए देखते हैं क्वांटम नंबर्स क्या होते हैं। चारों दिया हुआ है, ठीक है, तो चार मतलब N L M S. N मतलब हो जाएगा principal quantum number, principal quantum number, ठीक है, और एल मीन्स हो जाएगा एजीमुथल क्वांटम नंबर, एम मतलब हो जाएगा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और एस मतलब हो जाएगा स्पिन, स्पिन क्वांटम नंबर, ठीक है। ये चारों क्वांटम संख्या का मान, तो पहले क्वांटम संख्या क्या होती है मैंने बता दिया है, एन एल एम एस का मान बराबर नहीं हो सकता। अगर एन एल एम बराबर है तो एस का मान अवश्य भिन्न होगा। कह रहा है यदि तीन क्वांटम संख्याओं का मान समान होगा तो चौथे क्वांटम संख्या का मान अवश्य भिन्न होगा। एन एल एम एस अगर इक्वल है तो एस नहीं होगा, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर मीन्स होता है मुख्य क्वांटम संख्या, एजीमुथल मीन्स होता है द्विगुणशी क्वांटम संख्या, और मैग्नेटिक क्वांटम चुंबकीय क्वांटम संख्या, और स्पिन चक्रण क्वांटम संख्या, ठीक है। ये एक मैंने एग्जाम्पल लिया है हीलियम का, तो हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है टू, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस टू होता है। अगर किसी को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कोई भी प्रॉब्लम हो वो भी मेरी वीडियो इससे पहले देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके हमारे। अब इसमें देखिए बताया गया है किसी भी ऑर्बिटल में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। देखिए ये एस में गया है, एस ऑर्बिटल में, तो एस में ये दो इलेक्ट्रॉन, देखिए वन एस टू है, टू है, तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन है। तो अब इनके पहले इलेक्ट्रॉन और दूसरे इलेक्ट्रॉन, इनकी दोनों इलेक्ट्रॉनों की तीन क्वांटम संख्या तो बराबर हो जाएंगी, लेकिन जो चौथी होगी वो भिन्न हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? देखिए एक की स्पिन ऊपर की तरफ है, एक नीचे की तरफ, मतलब एक ऊपर की तरफ क्लॉकवाइज घूमेगा और एक एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। आइए देखते हैं कैसे निकालते हैं। अब N means principal quantum number, तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता क्या है, जो यहाँ पे पहले आगे डिजिट लिखी होती है ये वाली, ठीक है, ये जो डिजिट लिखी होती है हम इसको ही लिख देते हैं, ठीक है। तो एन बराबर एक हो जाएगा दोनों में, हो गया। अब हम एल कहाँ से लाएँगे दोनों का? तो एल के लिए हमको एल का मान लर्न करना पड़ेगा। एल बराबर एस, अगर एस ऑर्बिटल में जाएगा तो एल का मान ज़ीरो होगा, अगर पी ऑर्बिटल में जाएगा तो एक होगा, डी ऑर्बिटल में जाएगा तो दो होगा और एफ ऑर्बिटल में जाएगा तो तीन होगा। तो यहाँ पे किस ऑर्बिटल में गया? एस ऑर्बिटल में गया है, तो एल का मान यहाँ पे क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि देखिए इसके लिए ज़ीरो है और यहाँ पे भी ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं एम। एम मीन्स होता है magnetic quantum number. Magnetic quantum numbers का जो मान होता है, जो वैल्यू होती है, वो एजीमुथल क्वांटम नंबर पर डिपेंडेंट होती है। अगर एल का मान ज़ीरो है तो एम भी ज़ीरो होगा, ठीक है, एस के लिए। ठीक है, तो एक मैंने टेबल बनाई है, देख लीजिए वो। देखिए एल एम बराबर यहाँ पे लिख लीजिए। ठीक है, एस के लिए ज़ीरो होगा और पी की पहली कक्षक के लिए, पहले ऑर्बिटल के लिए माइनस एक, दूसरे ऑर्बिटल के लिए ज़ीरो, तीसरे ऑर्बिटल के लिए प्लस एक। फिर डी में वही पहले के लिए माइनस दो और फिर इसकी माइनस एक, फिर ज़ीरो, फिर प्लस एक, माइनस दो, ऐसे चलता है। बीच वाले को आप ज़ीरो मान लीजिए। ठीक है, देखिए इसमें तीन थे, तीन ऑर्बिटल है, मैंने बीच वाले को ज़ीरो मान लिया है और लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड में मैंने लिख दिया है माइनस वन और राइट हैंड साइड में है प्लस वन। वैसे यहाँ पे देखिए पाँच है, पाँच कक्षक है, one two three four and five, five है। तो इसमें देखिए बीच वाले को मैंने ज़ीरो मान लिया है, लेफ्ट साइड में माइनस की वैल्यू है और राइट साइड में प्लस की वैल्यू है। ठीक है, यहाँ पे भी वही है, सेवन है, one two three four five six and seven, seven हो गया, बीच वाले को मैंने ज़ीरो मान लिया है। फिर लेफ्ट साइड में देखिए माइनस की वैल्यू है और राइट साइड में प्लस की वैल्यू है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या था, एस में गया था और एल के मान पे भी निर्भर करता है तो ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, एम का मान भी ज़ीरो हो गया। आई होप आप इससे समझ गए होंगे कि प्रथम कक्षक के लिए इसमें तो ज़ीरो ही है और इसमें तीन होते हैं ऑर्बिटल, तो पहले के लिए माइनस एक, दूसरे के लिए ज़ीरो और तीसरे के लिए प्लस एक। ठीक है, क्लियर हो गया होगा आई होप. अब आते हैं हम स्पिन क्वांटम नंबर पे। तो स्पिन क्वांटम नंबर क्या होता है, ये एस मतलब स्पिन क्वांटम नंबर होता है। तो इसके लिए एक तरह से और एम समझ लीजिए पहले, अगर एल बराबर ज़ीरो है तो एम बराबर ज़ीरो होगा, ठीक है, ऐसे समझ लीजिए। और अगर एल बराबर एक है तो एम बराबर क्या होगा, माइनस एक, ज़ीरो और प्लस एक। अगर एम बरा सॉरी एल बराबर ज़ीरो दो है तो एम बराबर हो जाएगा माइनस दो कामा कामा माइनस एक, ज़ीरो प्लस एक प्लस दो। और अगर एल बराबर तीन है तो एम बराबर क्या हो जाएगा, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ज़ीरो को प्लस एक, प्लस दो और प्लस तीन, ठीक है? ये ऐसे हो जाएगा। तो चाहे वैसे इस तरह से आप लर्न कर लीजिए, चाहे इस तरह से आप लर्न कर लीजिए, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, वही वैल्यू आएगी। अगर एल बराबर ये दियो, पहली कक्षा के लिए देखिए वहाँ भी माइनस तीन था, यहाँ भी माइनस तीन है, ठीक है? आपको जो मेथड इजी लगे उसे आप लर्न कर लीजिए। अब आते हैं हम एस की वैल्यू फाइंड करने के लिए। तो एस मीन्स होता है spin quantum number. Spin quantum number हम कैसे निकालते हैं? ये जो है इलेक्ट्रॉन के चक्रण, घूमने की दिशा, ठीक है? घूमने की दिशा क्या, जैसे ये मैंने एच ई का लिया है, वन एस टू है, ठीक है? इसमें दो इलेक्ट्रॉन हो, मैंने लिया इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है? ये दो इलेक्ट्रॉन है तो देखिए पहला ये क्लॉकवाइज है तो इसके प्लस हाफ होगी, और ये दूसरा देखिए एंटी क्लॉकवाइज है, इसके लिए माइनस हाफ होगी। चाहे आप इस तरह से लर्न कर लीजिए क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज, या फिर आप लर्न कर लीजिए जिसकी नोक ऊपर की तरफ होगी, जिसकी नोक ऊपर की तरफ होगी उसके लिए प्लस हाफ, और जिसकी नोक नीचे की तरफ होगी उसके लिए माइनस हाफ, ठीक है। अब आप देख, आइए देखते हैं इसमें, इसमें देखिए वन एस टू है, दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब देखिए ये पहली नोक ऊपर की तरफ है तो इसके लिए क्या हो जाएगा, प्लस हाफ हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए इसकी नोक नीचे की तरफ है, इसके लिए माइनस हाफ हो जाएगा, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। आप इस तरह से क्वांटम नंबर्स निकाल सकते हैं और इसी वे में इसको लर्न कर सकते हैं। Thank you so much.